आज मैं लेकर के आई हूँ आप लोगों के लिए दही और सूजी से मिलकर बना एक बहुत ही टेस्टी और स्वाद और सेहत से भरपूर नाश्ता, जिसे हम आपे भी कहते हैं। बच्चे बड़े सभी को बहुत पसंद होते हैं। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर के आई हूँ इसकी recipe. दोस्तों, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपको recipe पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि मेरे आने वाली नई वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक के सबसे पहले पहुँचे। आपो की recipe के लिए मैंने यहाँ पर कुछ वेजिटेबल्स को बारीक कट कर लिया है। यहाँ पर एक बाउल लिया है जिसमें एक कप लगभग मैंने यहाँ पर सूजी का इस्तेमाल किया है। इसी में मैं डाल रही हूँ आधा कप लगभग दही। यहाँ पर फ्रेश दही का इस्तेमाल कर रही हूँ मैं। और अब हम इसमें डालेंगे हमारी बारीक कटी हुई वेजिटेबल्स। तो यहाँ डाल रही हूँ मैं एक बारीक कटा हुआ प्याज। इसी के साथ में यहाँ पर हम ऐड करेंगे एक बारीक कटा हुआ गाजर। अब मैं डाल रही हूँ यहाँ पर बारीक कटी हुई पत्ता गोभी। वेजिटेबल्स का यूज़ आप अपने अकॉर्डिंग जो भी आपको पसंद है वैसे भी कर सकते हो। साथ ही मैं यहाँ पर डाल रही हूँ चार पाँच हरी प्याज की पत्तियाँ, जिसे मैंने बारीक कट करके डाल दिया है। साथ ही डाल रही हूँ यहाँ पर बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अगर आपको कुछ वेजिटेबल्स पसंद नहीं है तो आप उसे स्किप कर सकते हो। और इसी में हम ऐड करेंगे एक बारीक कटा हुआ टमाटर। दो से तीन करी लीव्स को मैंने बारीक तोड़ लिया है और उसे मैंने इसमें ऐड कर दिया है। और इसी में हम ऐड करेंगे एक बारीक कटी हुई शिमला मिर्च। इसी के साथ में ऐड करेंगे हम दो से तीन हरी मिर्च। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप थोड़ा सा ज़्यादा हरी मिर्च का इस्तेमाल कर लीजिए। और साथ में अब हम ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार नमक। इसी में हम मिला रहे हैं आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अब डालेंगे हम आधा चम्मच धनिया पाउडर। और इन सभी चीज़ों को एक स्पून की हेल्प से हमें अच्छी तरह से मिक्स करना है। तो मिक्स करने के लिए मैं पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ। पानी का इस्तेमाल हमें धीरे धीरे करना है ता, ताकि हम जब मिक्स करते रहे घोल को तो बहुत ज़्यादा थिक भी ना रहे और बहुत ज़्यादा पतला भी ना हो। एक स्मूथ पेस्ट तैयार होना चाहिए। क्योंकि दही हमने डाला हुआ है तो इसीलिए पानी हमें थोड़ा सा ध्यान से डालना है सावधानी से, ताकि हमारा जो पेस्ट है बहुत ज़्यादा पतला ना हो जाए। तो धीरे धीरे करके मैं यहाँ पर पानी डालते हुए घोल को रेडी कर रही हूँ। थोड़ा सा और पानी ऐड किया है मैंने और यहाँ पर अब हम एक स्पून की हेल्प से मिला रहे हैं और यहाँ बिल्कुल एकदम परफेक्ट बनकर रेडी है हमारा जो पेस्ट है आपो का। तो इसे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद में हम आधे घंटे के लिए रेस्ट पर रखेंगे। रेस्ट पर रखने से क्या होगा कि सूजी बहुत अच्छी तरह से फूल जाएगी। यहाँ पर मैंने बेकिंग सोडा का इस्तेमाल नहीं किया है क्योंकि आधे घंटे में काफ़ी अच्छे से हमारे आपे जो है तैयार हो जाते हैं, क्योंकि हमारी जो सूजी है काफ़ी अच्छी फूल चुकी होती है। अगर आप तुरंत बना रहे हो, पाँच दस मिनट रेस्ट पर रखने के बाद बना रहे हो तो चुटकी भर आप बेकिंग सोडे का इस्तेमाल कर सकते हो। गैस ऑन कर दिया है मैंने, एकदम लो फ्लेम पर मैंने आपो के सांचों को रख दिया है और इसमें डाल रही हूँ मैं थोड़ा थोड़ा सा ऑयल। एक ब्रश की हेल्प से हम जो है ऑयल को अच्छी तरह से आपो के सांचों में ग्रीस कर लेंगे। जब हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा तो हम यहाँ पर डालेंगे एक स्पून की हेल्प से सांचे में आप के घोल को। घोल जो है हमें दोस्तों बहुत ज़्यादा नहीं भरना है, बहुत ऊपर तक के नहीं भरना है, क्योंकि जब ये फूलेंगे तो क्या होगा कि इनका जो शेप है वो चेंज हो जाएगा। तो बस आपो का जो साइज़ है सांचे में, बस उसी में हमें अपने घोल को डालना है। और यहाँ पर धीरे धीरे करके मैंने स्पून की हेल्प से सारे आपो के घोल को सारे सांचे में डाल दिया है। और यहाँ पर अब मैं इसे कवर करके रख रही हूँ तीन से चार मिनट के लिए। इसके बाद हम चेक करेंगे कि हमारे appe सही तरह से पक चुके हैं या नहीं। तो यहाँ पर बिल्कुल परफेक्ट रेडी हो गया है एक साइड से हमारे appe. तो इसे अब हम टर्न करेंगे बारी बारी से। तो धीरे धीरे करके यहाँ पर मैंने अपने सारे आपों को टर्न कर दिया है। एकदम फूल चुके हैं ना, बिना सोडे के भी कितने अच्छे से परफेक्टली फूल गए हमारे, क्योंकि हमने रेस्ट पर रखा था घोल को। और यहाँ पर अब दूसरे साइड से पलटने के बाद में थोड़ा सा ऑयल हम और डाल देंगे इनके ऊपर कॉर्नर्स में, ताकि दूसरे साइड से भी हमारे जो appe अच्छी तरह से सीख जाए। अगर आप ऑयल नहीं डालना चाहते हो, स्किप करना चाहते हो, तो भी हमारे appe बिल्कुल बन के रेडी होंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप स्किप कर सकते हो ऑयल को। और यहाँ पर अब मैं इसे कवर कर दे रही हूँ। तीन से चार मिनट में हम इसे चेक करते रहेंगे आपो को, ताकि क्या हो कि जो appe हमारे अच्छी तरह से सीखे। बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पर इसे नहीं बनाएंगे दोस्तों, नहीं तो क्या होगा कि हमारे appe जो है जलने का भी डर रहेगा। तो यहाँ पर एक साइड से सेकने के बाद दूसरे साइड से भी अब हमारे appe बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। मैंने प्लेट में निकाल लिया है। अब वापस से ऑयल डाल के मैंने दूसरी बार में भी अपने आपों को रेडी कर लिया है। दोनों साइड से यहाँ पर बिल्कुल परफेक्टली रेडी हो चुके हैं, सेकंड टाइम वाले भी appe हमारे। और इसे भी मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है। और अब हम इसे कर लेंगे सर्व। तो यहाँ पर मैंने आपों को नारियल की चटनी के साथ लिया है। आप नारियल की चटनी या सॉस के साथ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पर एकदम परफेक्ट फूले फूले से स्पंजी appe हमारे बन के रेडी है। आप ज़रूर ट्राई करिएगा। recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा दोस्तों, और आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। अब मैं आपको एक appe को तोड़ के दिखाती हूँ। तो यहाँ पर तोड़ जैसी देख रहे होंगे आपके एकदम परफेक्ट साइज में बने हैं। और तोड़ने के बाद में अंदर से भी ये इतने ही स्पंजी है, साथ ही वेजिटेबल से भरे हुए हैं, तो स्वाद के साथ सेहत से भी भरपूर है।
नारियल की चटनी के साथ ये खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। तो आप इस recipe को ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको ये recipe कैसी लगी। मिलते हैं फिर नई वीडियो में नई recipe के साथ। Thank you.